Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
A very good morning guys, I hope you are doing well. स्वागत है आप सभी का अचीवर्स यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि शानदार तरीके से आप लोग अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपने सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। हर सुबह की तरह आज भी हम आपके लिए सबसे पहले और सबसे बेहतरीन प्रश्नों के संकलन के साथ 17 सितंबर Current Affairs लेकर आया हूँ, जो आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि वीडियो को लास्ट तक देखें एवं अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि आपकी लाइक, शेयर और कमेंट ही हम लोग को मोटिवेट करता है। तो आइए बिना समय व्यर्थ किए बढ़ते अपने पहले प्रश्न की ओर। सबसे पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले एवं बेल आइकन को दबा ले ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस इंस्टीट्यूट ने भारत में ऑक्सफोर्ड कोविड नाइन्टीन वैक्सीन उम्मीदवार के क्लिनिकल प्रशिक्षण को फिर से शुरू किया है? तो ये सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा भारत में ऑक्सफोर्ड कोविड नाइन्टीन वैक्सीन उम्मीदवार के क्लिनिकल प्रशिक्षण को फिर से शुरू किया है। ये भारत के ड्रग्स कंट्रोल जनरल से देश में ऑक्सफोर्ड कोविड नाइन्टीन वैक्सीन उम्मीदवार के क्लिनिकल प्रशिक्षण को फिर से शुरू करने का प्रयास किया है। ये दवा नियंत्रक ने पहले डीसीजीआई के आदेश के बाद अपना प्रशिक्षण रोक दिया था। ठीक है, ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा ये इनिशिएटिव स्टार्ट फिर से किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऐतिहासिक अमेरिकी ब्रोकरेट शांति सौदे पर किस देश ने हस्ताक्षर किया है? तो ये इसमें बहरीन, इजराइल और यूएई, ये अमेरिकी ब्रोकरेट शांति सौदे पर हस्ताक्षर किया है। 15 सितंबर 2020 को व्हाइट हाउस में संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के अध्यक्षता में एक हस्ताक्षर समारोह इजराइल, यूएई और बहरीन ने हस्ताक्षर किया है। इब्राहिम समझौते पर हस्ताक्षर कर, आ, करने का उद्देश्य इजराइल और दो अरब देशों के बीच शांति समझौता को नींव रखना है। संयुक्त अरब अमीरात और बहरीन, ये संयुक्त अरब अमीरात और एक बहरीन, ये दो देशों के बीच में शांति समझौता को नींव रखने का ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है। ये इसमें बहरीन, इजराइल और यूएई अमेरिकी बुकरेट शांति सौदे का हस्ताक्षर किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अमेरिका ने किस देश के साथ रक्षा प्रौद्योगिकी और व्यापार पहल आभासी बैठक के दौरान रक्षा तकनीकी सहयोग पर हस्ताक्षर किया है? ये भारत के द्वारा रक्षा प्रौद्योगिकी और व्यापार पहल आभासी बैठक के दौरान रक्षा तकनीकी सहयोग पर हस्ताक्षर किया गया है। भारत और अमेरिका ने 15 सितंबर 2020 को 10वीं रक्षा प्रौद्योगिकी और व्यापार पहल डीटीटीआई आभासी समूह के बैठक के दौरान रक्षा प्रौद्योगिकी सहयोग पर बातचीत को मजबूत करने का इरादे का एक बयान पर हस्ताक्षर किया है। किसके द्वारा किया गया है? भारत के द्वारा। किसके साथ में? अमेरिका के साथ में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस योजना को कोविड नाइन्टीन स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए आगे छह महीने के लिए बढ़ा दी गई है? तो ये है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज बीमा योजना को है, जो कि आगे छः महीने के लिए ये बढ़ा दिया गया है। कोविड नाइन्टीन से लड़ने वाले स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज बीमा योजना को छः महीने के लिए बढ़ाया गया है। योजना नब्बे दिनों की अवधि के लिए तीस मार्च दो हज़ार बीस को घोषित की गई थी। ठीक है, छः महीने के लिए इसको बढ़ा दिया गया। कौन सा योजना है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज बीमा योजना है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने पलवल से सोनीपत तक हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर परियोजना को मंजूरी दी है? तो ये C C C C E N A C C E N A ये पलवल से Sonipat Haryana orbital rail corridor परियोजना का मंजूरी दिया है। आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडल समिति ने पलवल से सोनीपत तक हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर परियोजना की अपनी मंजूरी दे दी है। यह रेल लाइन पलवल से शुरू होकर दिल्ली अंबाला सेक्शन पर मौजूद हरसाना कला स्टेशन पर समाप्त होगी। ठीक है, सी सी आई ई ने ये दिया है, पलवल से सोनीपत तक हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर का परियोजना का मंजूरी दिया। छठा क्वेश्चन देखते हैं, प्रत्येक वर्ष अभियंता दिवस पर मेधावी संकायों को मान्यता देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार स्थापित किया गया है? तो ये A I C T I Visvesvaraya सर्वश्रेष्ठ शिक्षक पुरस्कार देने का स्थापना किया गया है। कब किया गया है? ये अभियंता दिवस पर। और विश्वेश्वरैया जी के बारे में श्वेता मैम ने आप लोगों के सामने बहुत ही अच्छा स्टोरी बताया था, आप लोग अगर जो वीडियो देखे होंगे तो आप लोग सुने ही होंगे। सातवां क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार में नमामि गंगे और अमृत योजना के तहत सात परियोजनाओं को शुभारंभ किया है। नमामि गंगे और अमृत योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो जो नमामि गंगे थे वो 2014 को स्टार्ट किया गया और अमृत योजना 2015 को स्टार्ट किया गया। और अब देखते हैं नमामि गंगे का उद्देश्य क्या था। अगर ये स्टार्ट किया गया तो इसका उद्देश्य क्या था? तो ये 2014 में स्टार्ट किया गया था और ये केंद्र सरकार के द्वारा अनुमोदित था, मतलब केंद्र सरकार के द्वारा मोनिटाइज किया जा रहा था। इसका उद्देश्य गंगा में प्रदूषण को कम करना और गंगा को संरक्षण का कार्यकलाप करना। इसे स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है। ठीक है, इसमें मेधा पाटकर का नाम काफी आया था, जो कि स्वच्छ गंगा के लिए, गंगा को स्वच्छ रखने के लिए उनका इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया था। अब देखते हैं अमृत योजना क्या है। तो अमृत योजना जो है उसका फुल फॉर्म होता है अटल नवनीकरण और शहरी परिवर्तन mission, A M R U T. यह 2015 में शुरू किया गया था। अमृत का फुल फॉर्म होता है A M R U T, ठीक है, और अमृत का फुल फॉर्म देख लेते हैं अटल नवीनीकरण शहरी परिवर्तन मिशन। ये 2015 को स्टार्ट किया गया था। यह बुनियादी ढांचे की स्थापना पर केंद्रित है जो शहरी परिवर्तन के लिए पर्याप्त रूप से मजबूत सीवेज नेटवर्क और पानी को आपूर्ति सुनिश्चित करना है। ठीक है, नाली को, जो भी नाली वाली है उसको अच्छा तरीके से सही करना और पानी की आपूर्ति अच्छी तरीके से करना, हर घर में अच्छी तरीके से जल का पहुंचाना, ये ये अटल नवीनीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन का उद्देश्य था। ठीक है, आठवां क्वेश्चन देखते हैं, वाल्टेयर डिवीजन के डीजल लोकोसेट ने नामक एक रोबोट विकसित किया है। जो रो, को, जो ये रोबोट है वो कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा करने के लिए अस्पताल में कर्मचारियों का सहायता करेगा। और उस रोबोट का नाम क्या है? उस रोबोट का नाम मेड रोबो है, जो कि कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा करने में अस्पताल के कर्मचारियों का सहायता करेगा, ठीक है। ये वाल्टेयर डिवीजन के डीजल लोकोसेट के द्वारा ये रोबोट का बना रोबोट बनाया गया है। मेड रोबो जो है वो कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा करने के लिए अस्पताल में कर्मचारी का हेल्प करेगा। और ये जो, जो मेडो रोबो है, जो रोबोट है, इसको अद्वितीय मोबाइल ऐप के माध्यम से संचालित किया जाएगा, ठीक है। इसका उपयोग रोगियों को दवाई, चिकित्सा उपकरण और भोजन प्रदान करने के लिए किया जा रहा है, ठीक है। इसमें एक और चीज़ है कि यदि असमान उच्च तापमान रीडिंग आती है तो अलार्म बज जाता है, ठीक है। तो ये आपका मेड रोबो था जो कि बाल्टेयर डिवीजन के डीजल लोकोसेट के द्वारा स्थापित किया गया था। इसका उद्देश्य क्या था? रोगी, रोगियों कोविड, जो कोविड नाइन्टीन के रोगी हैं उसका अस्पताल, जो अस्पताल में जो कर्मचारी हैं उनका हेल्प करना है ये मेड रोबो के द्वारा, ठीक है। अब अगला, अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में पेटीएम फर्स्ट गेम्स का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ये हमारे देश के हस्ती, जाने माने, अ, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को जी को पेटीएम फर्स्ट गेम्स के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में बनाया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य, वास्तुकला, इतिहास और कला की प्रख्यात विदुषी को 16 सितंबर को निधन हो गया? तो इनका नाम कपिला वात्स्यायन जी था, जो कि जिनका जो कि एक शास्त्रीय नृत्य और वास्तुकला, इतिहास और कला प्रख्यात से के विदुषी थे, जिनका 16 सितंबर का मृत्यु हो गया। भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। ये जो थे वो राज्यसभा के पूर्व सदस्य भी रह चुके थे और शिक्षा मंत्रालय में सचिव पद पर भी कारभार संभाल चुकी थी। ये वात्स्यायन जो थे वो इंदिरा गांधी के राष्ट्रीय कला केंद्र के संस्थापक निदेशक भी थी, ठीक है। ये हैं बात कपिला वात्स्यायन जी, ये हैं ये कपिला वात्स्यायन जी, भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं, किस बैंक ने महिला स्वयं सहायता समूह के लिए नई ऋण योजना लागू करेगा? यहाँ पे नई नहीं है, ये नई है, ठीक है, नई ऋण योजना लागू करेगा। तो ये नाबार्ड के द्वारा महिला स्वयं सहायता समूह के लिए नई ऋण योजना का स्टार्ट किया जा रहा है, ठीक है। अब नाबार्ड के बारे में देखते हैं। नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है national bank for agriculture and rural development. इसका फॉर्मेशन किया गया था जुलाई बारह उन्नीस सौ बिरासी में, लगभग अड़तीस साल पहले ये इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। हेडक्वार्टर्स है मुंबई और चेयरमैन है गोविंदा राजूला चिंतला, ठीक है, गोविंदा राजूला और इनका नाम है चिंताला। ये काफ़ी अल्टर नाम है, ठीक है, आप लोग को याद, याद हो, याद हो ही गया होगा कि गोविंदा रा, राजूला चिंताला, ठीक है, ये थे आपके नाबार्ड के चेयरमैन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में सदाशिव पाटिल का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये क्रिकेट से संबंधित थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया। सदाशिव पाटिल इनका नाम था, जो कि क्रिकेट से संबंधित थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा राष्ट्र विवादास्पद मानचित्र दिखाने के बाद एससीओ की बैठक से बाहर निकल गया? तो ये भारत जो थे, भारत का जो टीम को लीड कर रहे थे वो आपका अजीत डोभाल जी कर रहे थे, और जब ये मतलब चीज़ घटा कि भारत का जो मानचित्र था उसको गलत गलत दिखाया गया, पाकिस्तान के द्वारा दिखाया गया, तब ये बीच में ही एससीओ मीटिंग को छोड़ के बाहर निकल गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा राष्ट्र जिबूती आचार संहिता जेदा संशोधन में पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हो गया? तो ये भारत जो है वो जिबूती आचार संहिता जेदा संशोधन के पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हो गया है। अब मूव करते हैं question of the last day, जो क्वेश्चन आपसे कल पूछा गया था। क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा 209 करोड़ रुपए के कुल परिव्यय वाला भारत का सबसे बड़ा पिगरी मिशन लॉन्च किया गया है? ये पिगरी मिशन जो था वो लॉन्च किया गया मेघालय के द्वारा। इसका आंसर काफ़ी अच्छे तरीके से रिया रियानी जी के द्वारा दिया गया था और देख लीजिए आप, आप लोग भी दीजिए, दो ती-, दो तीन ही लोग होते हैं जो अच्छे तरीके से आंसर देते हैं। आप लोग से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी अच्छे तरीके से आंसर दीजिए, आप लोग का भी नाम होगा और आप लोग का भी मैं नाम पुकारूंगा, आप लोग को अच्छा लगेगा। ये रिया रियानी जी के, जी के द्वारा दिया गया है। इसी तरीके से आप देते रहिए और आप हमेशा अच्छा करते रहिए। भगवान आपको बहुत सारी शक्ति, बहुत सारी ऊर्जा दे। ये जो पिगरी मिशन था वो मेघालय के राज्य सरकार ने 209 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ भारत का सबसे बड़ा पिगरी मिशन लॉन्च किया था। और पिगरी मिशन का मुख्य उद्देश्य था अगले तीन वर्षों में पोर्क उत्पादन में 150 करोड़ रुपए के पोर्क के वार्षिक आयात को कम करना और मेघालय को आत्मनिर्भर बनाना। ये था पिगरी मिशन का उद्देश्य, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका इसी में है कि मेघालय किस किस राज्य से बाउंड्री शेयर करता है। तो ये मेघालय का देख लीजिए आप, ये आपका मेघालय है और ये कर रहा है एक, एक देश है बांग्लादेश से कर रहा है और आपका एक असम है, इकलौता देश, इससे इसका बाउंड्री शेयर हो रहा है, ठीक। अब मूव करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है। और आज हम आप लोग के बीच इसका ऑप्शन भी देने वाले नहीं है क्योंकि मेरे से गलती से ऑप्शन, अ, हाईलाइट हो गया था। अगर जो मैं ऑप्शन बता दूंगा, दिखा दूंगा और ऑप्शन दिखा के बोलूँगा तो आप लोग को तो ऐसे ही आंसर पता चल जाएगा। इसलिए मैं आज आप लोग को ऑप्शन नहीं दे रहा हूँ। आज आपके लिए वन लाइनर क्वेश्चन है, उसको आप देखिए, पढ़िए और समझ के आंसर दीजिए। क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने आगरा के निर्माणाधीन मुगल म्यूजियम का नाम बदलकर किसके नाम पर घोषणा किया गया है? ये जो मुगल म्यूजियम है इसका नाम चेंज करके किसके नाम पर ये करने का घोषणा किया गया है? तो आप लोग इसको गूगल में सर्च कीजिए, जहाँ भी सर्च कीजिए, अगर आप लोगों को पता है तो उससे आंसर दीजिए, अगर नहीं पता है तो सर्च मारिए और फिर अच्छे तरीके से लिखिए। जो भी राज्य से है, उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश का फैक्ट लिखिए, किस किस देश का, किस किस राज्य से अपना बाउंड्री शेयर कर रहा है वो लिखिए, कौन कौन सा नेशनल पार्क है वो लिखिए। जितने भी फैक्ट्स आपको इस क्वेश्चन से मिलता है वो सारा कुछ लिखिए। उससे क्या होगा कि आपको उस राज्य के उस चीज़ के बारे में वो फैक्ट्स हमेशा आपको याद हो जाएगा। अगर आप लिख रहे हैं तो आपको याद हो जाएगा। और हाँ, वीडियो को शेयर करो यार, दोस्तों में शेयर करो, लोगों में शेयर करो। आप जितना शेयर करोगे, जितना लाइक करोगे, जितना कमेंट करोगे, मेरा ऊर्जा उतना ही बढ़ेगा और मैं आपके लिए उतना ही अच्छा काम कर पाऊंगा। तो प्लीज़ भाई शेयर करो, फैलाओ जितना फैला सकते हो।
यदि आप जीके जीएस या स्टैटिक के कोई भी विषय का फ्री स्टडी मटेरियल पढ़ना चाहते हैं तो हमारे Website पर ज़रूर विजिट करें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ जीके जीएस current affairs की डेली क्यूज़ के लिए हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन करें। आज के पीडीएफ के लिए हमारे ऑफिशियल Telegram चैनल को सब्सक्राइब करें, इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप लोग पढ़ते रहें, घर पे रहें, सुरक्षित रहें और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें और इसे अपने सगे संबंधियों दोस्तों में शेयर करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले दिन। जय हिंद।